अभी हम लोग एनसीईआरटी का एक्सरसाइज नंबर 9.9 देखने वाले हैं class 12 physics का। इसमें क्वेश्चन क्या बोल रहा है उसको अच्छे तरीके से समझते हैं कि एक कनकेव लेंस है जिसमें कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है माइनस फोर्टीन सेंटीमीटर, फोकल लेंथ दिया हुआ है माइनस ट्वेंटी वन सेंटीमीटर और लेंस जो है वो मेरा कॉन्केव है, ठीक है, और ऑब्जेक्ट का जो हाइट है वो है तीन सेंटीमीटर। तो इमेज के बारे में हमको आ, सारा जानकारी देना है। और भी कुछ इसमें पूछा है कि अगर ऑब्जेक्ट को हम लोग मिरर इससे लेंस से थोड़ा दूर लेकर के जाएंगे तो इमेज पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो उसमें बाद में बात करेंगे, पहले हम लोग इमेज के बारे में सारा जानकारी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो देखा जाए जरा सा लेंस का फार्मूला होता है one by V minus one by U is equal to क्या वन बाई एफ। तो यहाँ से इसको सॉल्व कर सकते हैं, लिख सकते हैं क्या one by V minus one by U is equal to क्या है मेरा माइनस फोर्टीन, अच्छा बराबर वन बाय फोकल लेंथ मेरा कैसा है माइनस इक्कीस, क्यों माइनस लिए क्योंकि लेंस मेरा कौन सा था कनकेव था, ठीक है। तो वन बाय we ये माइनस माइनस हो गया क्या plus one by fourteen is equal to minus one by twenty one, therefore one by V is equal to क्या हो जाएगा माइनस वन बाय ट्वेंटी वन और ये इधर चला गया तो माइनस वन बाय फोर्टीन ना, इसीलिए क्या बोलते हैं one by V is equal to ये दोनों नीचे का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ट्वेंटी वन इंटू फोर्टीन, ठीक है, ये इधर और ये इधर, तो minus fourteen minus twenty one, तो one by V is equal to ये टू नाइन्टी फोर नीचे का और ये हो गया माइनस थर्टी फाइव, ठीक है। तो one by V is equal to इतना, therefore V is equal to दोनों पलट जाएगा, v बराबर हो जाएगा टू नाइन्टी फोर बाय क्या माइनस थर्टी फाइव, तो v बराबर आ जाएगा माइनस एट पॉइंट फोर इतना सेंटीमीटर। इसका मतलब ये समझ में आया, माइनस का मतलब कि इसी साइड क्या आ, बनेगा ना, यहीं पर कहीं पर इमेज बनेगा। V बराबर कितना है माइनस एट पॉइंट फोर सेंटीमीटर और यहाँ पर ये जो है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना है फोर्टीन सेंटीमीटर, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है ये और यहाँ पर इमेज है, ठीक है। अच्छा, और एक चीज़ इसके बारे में और भी सारा जानकारी सभी हम लोग निकाल लेते हैं कि इमेज जो बनेगा हम लोग जानते हैं चूँकि लेंस है मेरा कौन सा लेंस है मेरा कॉन्केव, तो हम लोग जानते हैं कि कॉन्केव हमेशा जो है वो वर्चुअल और कैसा इरेक्ट ही इमेज बनाता है। इमेज कैसा बनाता है, ये जो इमेज बनाएगा वो हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट यानी कि सीधा इमेज बनाता है, ये तो हम लोग जानते हैं, इस लेंस का प्रॉपर्टी होता है, आपको याद होना चाहिए हमेशा। अच्छा ठीक है, और देख लेते हैं ज़रा कि इमेज जो होगा उसका साइज क्या होगा। तो हम लोग मैग्नीफिकेशन का फार्मूला जानते हैं, क्योंकि मैग्नीफिकेशन बराबर माइनस वी बाई यू भी लोग लिखते हैं, F by F plus U भी होता है। लेंस में F by F plus U और मिरर में F by F minus U होता है। तो मैग्नीफिकेशन हम लोग निकाल लेते हैं, एफ की जगह पे हम लोग रख लेते हैं कितना माइनस ट्वेंटी वन ठीक है, और डिवाइडेड बाई यहाँ माइनस ट्वेंटी वन प्लस क्या हो गया, यू की बात करें अगर तो यू का मान हम लोग क्या रख सकते हैं, माइनस फोर्टीन, तो ये माइनस फोर्टीन हो गया, ठीक है। तो एम बराबर हो गया माइनस ट्वेंटी वन, ये माइनस प्लस ये तो माइनस ही हो गया, minus twenty one minus fourteen, तो एम बराबर हो गया माइनस ट्वेंटी वन और ये मेरा हो गया कितना, थर्टी फाइव, ठीक है, माइनस में तो माइनस माइनस कैंसिल, तो एम क्या कहते हैं बराबर आया मेरा twenty one by thirty five, ये एम बराबर मैग्नीफिकेशन आया twenty one by thirty five. तो हाइट, चूँकि हम लोग एक बात जानते हैं, हाइट ऑफ इमेज बटे हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट बराबर होता है मैग्नीफिकेशन, तो हाइट ऑफ इमेज बटे हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट मेरा कितना है, तीन सेंटीमीटर है, तो बराबर magnification twenty one by thirty five यहाँ लिख देंगे ना, मैग्नीफिकेशन का जो वैल्यू है वो लिख दिए। अच्छा ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एच आई, हाई नहीं ये एच आई है हाइट ऑफ इमेज, ये तीन इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ट्वेंटी वन इंटू थ्री या डिवाइडेड बाय थ्री थर्टी फाइव, तो हाइट ऑफ इमेज बराबर ये हो गया sixty three by thirty five, यानी कि हाइट ऑफ इमेज जो हो गया, इसको इससे डिवाइड करेंगे, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा वन पॉइंट एट इतना सेंटीमीटर, यानी कि जो हाइट होगा इमेज का वो मेरा कितना वन पॉइंट एट सेंटीमीटर का होगा, यानी कि छोटा बनेगा ना, यानी कि जो इमेज होगा मेरा वो कैसा होगा, स्मॉल इन साइज, इसको डिमिनिश्ड भी कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा अब आगे हम और बात करते हैं, इसमें एक चीज़ और पूछा था क्या कि अगर क्या कहते हैं इस मीर इस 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 ऑब्जेक्ट को अगर हम लोग क्या कहते हैं दूर लेकर के जाएं लेंस से तो इमेज पर क्या असर पड़ेगा, ठीक है। तो एक चीज़ आप देखो ज़रा सा बढ़िया ढंग से अगर रे डायग्राम पे अगर नज़र डालो तो क्या कहते हैं फोकल लेंथ तो इसका फोकस तो यहाँ पर है, ऑब्जेक्ट मेरा यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। अगर क्या कहते हैं हम लोग खैर यहाँ से ऐसे भेजते भी हैं ऐसे करके, तो रे जो पैरेलल जाता है तो सीधे से निकल जाता है, वापस लेके गए तो यहाँ बना, एक रे जो कि सीधा जाता है तो ऐसे यहाँ से निकल जाता है, यहाँ पर इमेज बन रहा है, ठीक है। अगर क्या कहते हैं हम लोग इस ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा और दूर लेकर के जाते हैं, मान लिया जाए इसको थोड़ा सा दूर यहाँ पर लेकर के आ गए, ठीक है, तो जो रे सीधे जाने वाला है वो ऐसे करके तो जाएगा ही, ठीक है, लेकिन एक रे और होगा जो कि यहाँ से कहाँ जाएगा, बिल्कुल ऐसे होकर यहाँ से पास करेगा। तो देखो तो आप यहाँ पे बना, अच्छा ठीक है, अगर हम इसको और दूर लेकर के चले जाते हैं, ठीक है, अगर हम इसको और दूर लेकर के चले जाते तो जो रे ऐसे आता वो सीधा ऐसे चला जाता, तो डॉटेड लाइन फोकस पे आके मिलता है, और एक रे यहाँ से ऐसे सीधा ऐसे जाता, देख रहे हो, और छोटा होता चला जाता है। यानी कि अगर हम लोग क्या बोलते हैं यू को कहाँ इन्फिनिटी तक लेकर के जाएं, यानी कि इसको अगर इन्फानाइट तक लेकर के चले गए ऑब्जेक्ट को, ठीक है, उधर, तो क्या कहते हैं जो इमेज है मेरा भी मेरा वो वो मेरा कहाँ तक इमेज मेरा शिफ्ट होते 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 तो कहाँ तक आकर के शिफ्ट हो जाएगा, फोकस तक, यानी कि भी मेरा कहाँ तक हो जाएगा, फोकस तक, भी कहाँ तक टेंस कर जाएगा, फोकस तक। और ये ऑब्जेक्ट मेरा छोटा होता जाएगा, छोटा होता जाएगा, छोटा होता जाएगा, यानी कि मैग्नीफिकेशन कम होता जाएगा। और ये होते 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 अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे लेके चले गए तो इमेज कहाँ पे बन जाएगा, फोकस पे, और कैसा हो जाएगा मैग्नीफिकेशन उसका, तब जा कर के कहाँ हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। हाँ एक चीज़ ये कन्वेक्स लेंस में ऐसा होता है कि अगर हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पे देखो, अगर हम लोग ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे लेकर के चले जाएंगे तो इमेज कहाँ पे बनेगा, फोकस पे। आंसर में जब आप पढ़ोगे तो वहाँ पे एक चीज़ लिखा हुआ है कि अगर आप ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखते हो तो उसका इमेज इन्फिनिटी पर बन जाएगा, ऐसा नहीं सोच लेना, लिखा हुआ है। हाँ सही बात है। अगर इसमें इसमें अगर आप क्या कहते हैं कन्वेक्स लेंस में अगर आप ऑब्जेक्ट को रखते हो फोकस पे तो इमेज इन्फिनिटी पे बनता है, लेकिन अगर क्या कहते हैं इसमें बात करें कनकेव लेंस में, तो कनकेव लेंस में अगर आप फोकस के ऊपर, ये जो फोकस है इसके ऊपर अगर आप ऑब्जेक्ट को रख देते हो, ठीक है, तो इसका जो इमेज है वो मेरा इन्फिनिटी पे जाके नहीं बनेगा, इसमें ऐसा नहीं होता है, ठीक है। हाँ अगर इन्फिनिटी पे रखा ऑब्जेक्ट है उसका इमेज फोकस पे बन जाएगा, लेकिन फोकस पे रखे ऑब्जेक्ट का इमेज इन्फिनिटी पे नहीं बनता है। इसमें अगर तुम क्या कहते हैं निकालोगे अगर इमेज डिस्टेंस तो देखो क्या इमेज आता है, क्योंकि अगर क्या कहते हैं one by V minus one by U is equal to one by F के अनुसार अगर हम लोग ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रख दे, फोकस पे रख दे, ठीक है, यू बराबर क्या कर दे, एफ कर दे, तो क्या कहते हैं one by V minus one by U के जगह पे क्या रख दे, यू की जगह पे फोकल लेंथ अगर डाल दे माइनस ट्वेंटी वन, तो बराबर इधर क्या है वन बाई फोकल लेंथ यानी कि one by minus twenty one है, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो वन बाई भी क्या कहते हैं plus one by twenty one is equal to minus one by twenty one, ये उधर चला जाएगा तो one by V is equal to minus one by twenty one, ये उधर जाएगा तो minus one by twenty one, तो यानी कि क्या, यानी कि ये क्या हो गया मेरा one by V is equal to minus two by twenty one, तो minus two by twenty one का मतलब यहाँ से आप देख सकते हो भी बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से आप इसको दोनों को पलटो तो minus twenty one by two, तो भी बराबर टेन पॉइंट फाइव, माइनस में कहाँ टेन पॉइंट फाइव। तो यही चीज़ आंसर में लिखा हुआ है कि अगर हम लोग ऑब्जेक्ट को फोकस पे रख देंगे तो इमेज मेरा इन्फिनिटी पे नहीं बल्कि माइनस टेन पॉइंट फाइव, यानी कि यहाँ से यहाँ तक तो इक्कीस सेंटीमीटर है ना, तो टेन पॉइंट फाइव पर बनेगा, ठीक है, आधा डिस्टेंस पे, यहाँ से टेन पॉइंट फाइव पे इमेज बनेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखेंगे तो इमेज इन्फिनिटी पे बन जाएगा, नहीं। हाँ अगर ऑब्जेक्ट मेरा इन्फिनिटी पे है तब इमेज क्या कहते हैं फोकस पे बनता है कनकेव में ना। कन्वेक्स का कहानी उल्टा है भाई, कन्वेक्स में क्या है कि ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखो इमेज फोकस पे, अगर ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखोगे तो इमेज इन्फिनिटी पे बनेगा। वो कन्वेक्स में वहाँ वाइस वाइस वर्सा चलता है, लेकिन यहाँ पे नहीं, ठीक है। तो ये सब चीज़ को कंसेप्ट को आप लोग को ध्यान में रखना है, ठीक है। इमेज ये और ये जो आंसर में जो लिखा था वो बाद में समझा दिए। सोल्यूशन समझ में आया हो, अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक करते हुए जाना। बाय।